हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर कन्हैया, बीकानेर राजस्थान से। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को ये डर लगता है कि सर हमारे दिमाग के अंदर ये जो सबकॉन्शियस माइंड है ना सर, सबकॉन्शियस माइंड के अंदर कुछ नेगेटिव चला गया या दिमाग के अंदर कुछ ये जो नेगेटिव थॉट आ रहा है सर, इतना खराब थॉट आ रहा है कि खुद को लेके खराब थॉट आ रहा है, अपनी फैमिली को लेके खराब थॉट आ रहा है। और सर जिनको मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता हूं, जो मेरा बच्चा है, जो मेरी पत्नी है, जो मेरी मदर है, उन लोगों को मैं इतना ज़्यादा पसंद करता हूं, उनको लेके इतने खराब थॉट आ रहे हैं। बहुत गिल्ट होती है सर, बहुत ज़्यादा डर लगता है ये जो थॉट आ रहे हैं और ये जो थॉट है ये मेरे सबकॉन्शियस माइंड में आ रहे हैं सर, बहुत ज़्यादा डर लगता है कि कहीं ऐसा कुछ हो गया तो क्या होगा। तो दोस्तों ये जो सबकॉन्शियस माइंड के अंदर ये जो थॉट आते हैं सर, डर लगता है कि कहीं ये मैनिफेस्ट ना हो जाए। तो अगर आपको भी इस तरह का डर सताता है कि ये कहीं मैनिफेस्ट ना हो जाए, तो इस डर से हम कैसे बाहर निकलें, इसी के ऊपर ये पूरा का पूरा साइंटिफिक सेशन जिसकी ये तकनीक मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं, जिसको हम लोग DTAT तकनीक बोलते हैं। ये जो DTAT तकनीक है, कैसे ये हमारे इस सबकॉन्शियस माइंड वाला जो मैनिफेस्टेशन वाला जो थॉट है, इसको कैसे पूरी तरह से हटाती है, इसी के ऊपर ये सेशन मैं आपको समर्पित कर रहा हूं। उसको बहुत अच्छे से समझना, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करना। अच्छा, ये जो DTAT क्या है इसको मैं पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूं, बहुत अच्छे से समझना। दोस्तों बहुत सारे लोगों के दिमाग में ख्याल आते हैं कि सर मुझको कोई बीमारी हो जाएगी या मेरा कोई एक्सीडेंट हो जाएगा या घर वालों को कोई बीमारी हो जाएगी, उनका एक्सीडेंट हो जाएगा, वो अभी मर जाएंगे, उनके साथ में कुछ अभी गलत हो जाएगा, और ये थॉट लगातार दिमाग में आते रहते हैं और इन थॉट से डर लगता है। और ये डर तब बहुत ज़्यादा लगने लग जाता है जब सर मैं यूट्यूब पे कोई ऐसी वीडियो देख लेता हूं जिसके अंदर क्या है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बात की जा रही है, जिसमें पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड की बात की जा रही है और जिसमें ये कहा जा रहा है कि आपके दिमाग के अंदर जो भी थॉट आता है ना, ये मैनिफेस्ट हो जाते हैं। अच्छा, थॉट मैनिफेस्ट हो जाते हैं तो सर मुझे मेरे को लेके भी डर लगता है कि कहीं मुझसे लेके जो ये नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं ये मैनिफेस्ट ना हो जाए, कहीं घर वालों को लेके थॉट आ रहे हैं ये मैनिफेस्ट ना हो जाए। तो फिर आप पूरे दिन क्या करते हो? सर मैं पूरे दिन ये करता हूं कि मैं इन थॉट्स को पूरे दिन अपने दिमाग से हटाने की कोशिश करता रहता हूं कि मेरे दिमाग में ये थॉट ना आ जाए। मैं पूरी कोशिश करता हूं कि ये थॉट मेरे दिमाग से पूरी तरह से क्या हो, हट जाए, ये दिमाग में आए ही ना। तो सर मेरा पूरा दिन है ना वो इसी प्रक्रिया के अंदर बीतता है और थॉट है कि सर मानता नहीं है, वो फिर से आ जाता, फिर से मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता है, बहुत ज़्यादा घबराहट होती है, बहुत ज़्यादा गिल्ट भी फील होती है सर कि मैं कैसे अपने बारे में, अपने बच्चों के बारे में, अपनी फैमिली के बारे में इतना ख़राब कैसे सोच सकता हूँ। और सर बहुत डर लगता है ये जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन, ये जो थॉट मैनिफेस्टेशन वाले जब वीडियो सुन लेता हूँ तो मुझे डर लगता है कि मेरे दिमाग में तो इतना नेगेटिव कचरा चलता है, कहीं ये मैनिफेस्ट हो गया तो कितना ज़्यादा कबाड़ा हो जाएगा। तो दोस्तों यही चीज़ मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूं। ये जो डर है ये पूरा का पूरा डर आज आपका खत्म हो जाएगा अगर आपने इस DTAT प्रिंसिपल को अपनी ज़िंदगी में उतारा। ये थॉट मैनिफेस्टेशन है, ये पूरी तरह से आपके दिमाग से गायब हो जाएगा, एकदम रिलैक्स हो जाएंगे, किसी भी प्रकार की anxiety आपको फील नहीं होने वाली। बहुत अच्छे समझना दोस्तों, इस DTAT का मतलब क्या है? DTAT का मतलब है, डी का मतलब डिजायर, टी का मतलब थॉट, ए का मतलब एक्शन और टी का मतलब टाइम। दोस्तों बहुत सारे जो लोग हैं इस दुनिया के अंदर जो किसी भी काम को करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जैसे मान लीजिए कि बहुत सारे लोग जो है वो यूपीएससी की तैयारी करते हैं। अच्छा, यूपीएससी की तैयारी के अंदर वो लोग क्या करते हैं कि उनकी इच्छा भी है कि वो यूपीएससी की तैयारी करे, यूपीएससी के अंदर सेलेक्ट हो, कलेक्टर बने, आईएएस ऑफिसर बने। उसके अकॉर्डिंग उनके दिमाग में थॉट भी है, उनके दिमाग में पूरा प्लान भी बना हुआ है और उसके अकॉर्डिंग वो एक्शंस भी लेते हैं। मतलब वो मान लीजिए कि जैसे किसी स्कूल के अंदर गए, किसी कोचिंग के अंदर गए, यूपीएससी से रिलेटेड कंटेंट है उसको कंज्यूम कर रहे होते हैं, जो भी इंस्टीट्यूट है उसके अंदर वो उसकी पढ़ाई कर रहे होते हैं, टीचर से सीख रहे होते हैं और उसके साथ में वो अपना समय भी देते हैं। एक साल देते हैं, दो साल देते हैं, पाँच साल देते हैं, बहुत ज़्यादा अपना टाइम देते हैं। अच्छा, इतना देने के बावजूद भी जो 80-90% जो लोग हैं ना, उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता। क्यों नहीं हो पाता भाई? अगर हम थॉट मैनिफेस्टेशन और लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बात करते हैं कि जिस भी चीज को आप अपनी तरफ अट्रैक्ट करोगे वो आपकी जिंदगी में आ जाएगी। जो भी चीज आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर है, अगर आप लगातार लगातार उसके बारे में सोचोगे तो वो चीज हकीकत में क्रिएट हो जाएगी, वो मैनिफेस्ट हो जाएगी। अच्छा, मैनिफेस्ट हो जाएगी तो फिर इन लोगों का जो पार्ट है, इन लोगों का जो करियर है, ये लोग आईएएस ऑफिसर क्यों नहीं बन पाते हैं? जबकि इधर तो ये इच्छा भी रखते हैं कि भाई मेरी इच्छा भी बहुत ज्यादा प्रबल है, मेरे दिमाग में थॉट भी है, मेरे दिमाग में पूरा प्लान भी है, मैं एक्शन भी इसके ऊपर ले रहा हूं, मैं टाइम भी पूरा दे रहा हूं, लेकिन उसके बावजूद भी यूपीएससी में सिलेक्शन नहीं हो रहा। भाई साहब, अगर लॉ ऑफ अट्रैक्शन जैसी कोई चीज है, अगर वो काम करती है, अगर पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड जैसी कोई चीज है और इस थ्योरी में अगर कोई दम है कि आप किसी चीज के बारे में अगर लगातार सोचते रहेंगे तो वो चीज मैनिफेस्ट हो जाएगी, आप अपने आप को इस तरह से बोलते रहो, बोलते रहो, बोलते रहो, वो चीज अपने आप हो जाएगी। तो भाई साहब इतनी मेहनत के बावजूद भी ये मैनिफेस्ट क्यों नहीं होता? क्यों ये आईएएस ऑफिसर नहीं बनते? भाई दुकान, कोई भी व्यक्ति जो अपना धंधा चालू करता है, वो जो अपनी कोई भी दुकान खोलता है, वो इच्छा रखता है कि वो खूब सारा पैसा बनाए। उसके अकॉर्डिंग वो क्या करता है, अपनी दुकान भी खोलता है, वो उसके अंदर थॉट भी है, उसके अंदर पूरी प्लानिंग भी है, वो एक्शंस भी ले रहा है, वो टाइम भी दे रहा है, बट फिर भी उसका पैसा नहीं बन पाता। क्यों नहीं बन पाता? वो तो पूरे दिन पैसों के बारे में ही सोच रहा है ना, तो, तो फिर तो पैसे मैनिफेस्ट हो जाने चाहिए, घर भर जाना चाहिए उसका पैसों से, कमरे भर जाने चाहिए उसके पैसों से।
नहीं भर रहे ना। क्यों नहीं भर रहे? क्योंकि ये थॉट मैनिफेस्टेशन जैसा कुछ होता नहीं है, लॉ ऑफ अट्रैक्शन जैसा कुछ होता नहीं है। ये बहुत ही ज्यादा एक जनरलाइज स्टेटमेंट के तौर पे बोली गई लाइनें हैं। रियलिटी में ऐसा कुछ होता नहीं है कि बस आप अपनी जिंदगी में जो चाहते हो ना, बस उस चाहत के बारे में आप सोचते रहो, सोचते रहो, सोचते रहो और वो चीज क्या हो जाएगी, प्रकट हो जाएगी। भाई साहब सबकॉन्शियस ना होकर, माइंड ना होकर ये कोई अलादीन का चिराग हो गया है कि बस चिराग को घिसा, जीनी बाहर आ गया, हाँ बोलेगा कि बताइए मेरे आका आपको क्या चीज चाहिए। उसी तरह से सबकॉन्शियस माइंड को बना दिया है कि बस सबकॉन्शियस माइंड को तो बस बोल दो, बोल दोगे ना तो वो अपने आप चीजें क्रिएट कर देगा। जितने भी बच्चे, अगर ऐसा है, अगर लॉ ऑफ अट्रैक्शन जैसा है, तो जितने भी बच्चे जो किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे होते हैं, चाहे वो नीट की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो आईआईटी की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, जिस भी इस दुनिया के अंदर कंपटीशन है, उन कंपटीशन की तैयारी जो वो करते हैं वो पूरी इच्छा डिजायर के साथ में करते हैं, थॉट के साथ में करते हैं, एक्शंस के साथ में करते हैं और पूरा टाइम देते हैं, मतलब DTAT पूरा करते हैं, फिर भी उनका सिलेक्शन नहीं होता। क्यों नहीं होता भाई? वो एक साल वो उसके अंदर समय बिता रहा है, वो दो साल उसके अंदर समय बिता रहा है, वो पांच साल उसके अंदर समय बिता रहा है, फिर भी थॉट मैनिफेस्ट नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? थॉट मैनिफेस्ट होना चाहिए ना, थॉट मैनिफेस्ट नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि थॉट मैनिफेस्टेशन जैसी कोई चीज होती नहीं है कि बस सोचो और चीज हो जाएगी, बस अट्रैक्ट करो चीज जिंदगी में आ जाएगी। जब इतना टाइम देने के बाद भी जब कुछ नहीं होता, इतना एक्शंस लेने के बाद भी जब कुछ नहीं होता, इतना टाइम बिताने के बाद भी जब कुछ नहीं होता, तो ये जब पॉजिटिव के अंदर नहीं है तो दोस्तों ये खाली जो आपके दिमाग में जो नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं कि आपको कुछ बीमारी हो जाएगी, आपका एक्सीडेंट हो जाएगा, या फिर आपके फैमिली मेंबर्स में से किसी को कुछ हो जाएगा, तो ये कैसे मैनिफेस्ट हो जाएगा? नहीं नहीं सर, वो वीडियोस में बोलते हैं ना, वीडियोस के अंदर सुनते हैं। अरे भाई वो जो हम वीडियोस के अंदर बोलते हैं, वो जो वीडियोस के अंदर सुनते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा जनरलाइज बात है। इस तरह की कोई ना तो थ्योरी है, इस तरह की ना तो कोई टेक्निक है कि बस आप कुछ नहीं करना जिंदगी के अंदर, बस आप सोचो तो हो जाएगा। सोचने से कुछ नहीं होता और ना ही नेगेटिव सोचने से कुछ होता है। ये नेगेटिव से सिर्फ anxiety क्रिएट होती है, इसके अलावा कुछ नहीं होता। वो किसी भी सूरत में थॉट मैनिफेस्ट नहीं होता। तो सर मेरे दिमाग के अंदर हार्ट अटैक का थॉट आ रहा है तो कहीं मुझे हार्ट अटैक तो नहीं आ जाएगा? अरे भाई नहीं आएगा। सर मुझे कैंसर का थॉट आ रहा है, आ गया? अरे नहीं आएगा। सर मुझे लकवा मारने का थॉट आ रहा है, अरे नहीं आएगा। ये थॉट किसी भी सूरत में मैनिफेस्ट नहीं होने वाला। तो सर थॉट से क्या होता है? थॉट से सिवा anxiety क्रिएट होती है, घबराहट पैदा होती है, बेचैनी पैदा होती है। लेकिन थॉट आने से कोई हार्ट अटैक नहीं आता, थॉट आने से ना कोई लकवा मारता, थॉट मारने आने से ना कोई कैंसर होता है। सर एक्सीडेंट का थॉट आ रहा है, अरे कुछ नहीं होने वाला।
तो क्या करना है? करना क्या है, अपने आप को सही तरीके से एक्सप्लेन करना है। देखिए ना अपने आसपास दुनिया को, इतनी इच्छाएं रखते हैं लोग, इतनी मेहनत करते हैं, इतने प्लान बनाते हैं, इतना समय बिताते हैं, फिर भी जब कुछ नहीं होता तो ये खाली जो दिमाग के अंदर जो नेगेटिव थॉट आ रहा है, जिसके ऊपर हम ना तो उसकी हम इच्छा रख रहे हैं, ना हम उसका कोई प्लान रख रहे हैं, ना हम उसके ऊपर कोई एक्शंस ले रहे हैं, ना हम उसके ऊपर कोई टाइम दे रहे हैं, हम तो बचना चाह रहे हैं कि भाई नहीं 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 नहीं। अरे भाई जिससे आप बचना चाह रहे हो, जिसके ऊपर आप कुछ भी नहीं करना चाह रहे, फिर वो कैसे हो जाएगा भाई? इतनी मेहनत के बाद जब कुछ नहीं होता तो इधर तो कैसे हो जाएगा? बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, संभव नहीं है। ये बात बहुत अच्छे से समझने की है कि किसी भी चीज को आपने अट्रैक्ट किया तो वो आपकी जिंदगी में हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई भी बात आपके सबकॉन्शियस में चला गया तो अब वो बस अपने आप ही घटित होने लग जाएगा। मैंने बैठे बैठे मैंने सोचा कि भाई आज तो मुझे क्या है कि एक महल चाहिए, तो क्या वो महल अपीयर हो जाएगा? मुझे खाने के लिए बस अच्छा सा खाना मिल जाए तो अपने आप ही खाना उपस्थित हो जाएगा? नहीं भाई साहब, जिंदगी में इनके लिए बहुत एफर्ट करने के बाद जब चीज़ें मिलती है तो वो भी जैसे सिचुएशंस की अवेलेबिलिटी होती है उसके अकॉर्डिंग मिलती है। ऐसे नहीं कि जो भी दिमाग में प्लान है तो उसके अकॉर्डिंग मिल जाएगा। तो जब इतना मेहनत के बाद नहीं मिलता तो खाली थॉट आने से कैसे हो जाएगा? ये बात लॉजिकली हमें सही तरीके से समझने की है कि ना तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बस आपने अट्रैक्ट किया बस हो जाएगा, सब हो जाएगा, कुछ करने की जरूरत नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता। और सबकॉन्शियस माइंड कोई जीनी नहीं है कि बस चिराग घिस दिया अब वो बाहर आ गया, अब आपको कहेगा कि हुक्म मेरे आका कि क्या आपको चाहिए, क्या आपकी पसंद है, और वो आपकी पसंद पूरी आपके सामने क्या कर देगा, कंप्लीट कर देगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। सबकॉन्शियस माइंड जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक मेमोरी हाउस है, इंफॉर्मेशन का सेंटर है। जो भी आप दुनिया से इंफॉर्मेशन लेते हो वो इंफॉर्मेशन आपके दिमाग में स्टोर होती है in form of neural patterns, और वो न्यूरल पैटर्न्स कहाँ हैं? आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर पड़े हैं। वो आपको जब भी जरूरत पड़ती है तो उसके हिसाब से वो आपको क्या करता है, इंफॉर्मेशन सजेस्ट करता है, और उस इंफॉर्मेशन के आधार पर आप अपने कॉन्शियस निर्णय लेते हो। इसके अलावा सबकॉन्शियस माइंड कुछ भी चीज नहीं है, कोई जादूगर नहीं है, कोई जीनी नहीं है। तो अगर सबकॉन्शियस माइंड में कुछ चला गया कोई दिक्कत नहीं है, जितना जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा होगा क्या? होगा सिर्फ इससे स्ट्रेस क्रिएट हो सकता है, इससे anxiety क्रिएट हो सकती है, इसके अलावा इससे कुछ भी नहीं होने वाला। कोई भी चीज किसी भी रूप में अपने आप मैनिफेस्ट नहीं होने वाली। ये बात हमें बहुत अच्छे से समझ लेने की है। और यहां पर एक बात और जो बहुत जबरदस्त तरीके से समझने की है कि हमें गिल्ट नहीं रखना है दोस्तों। भाई जो पैटर्न बन गया तो दिमाग अपने आप ही सजेस्ट करता है, जो भी इंफॉर्मेशन चला गया अब वो हमारे हाथ में नहीं है, चला गया ठीक है, वो अपने आप आपका माइंड जैसे ट्रिगर मिलता है तो सजेस्ट होता है। तो आप ये कोई जानबूझ के अपनी फैमिली के बारे में या खुद के बारे में नेगेटिव नहीं सोच रहे, आप सोचने के लिए मजबूर है। समझना इस बात को कि हम अभी बीमार हैं, हमारे अंदर पैटर्न्स बने हुए, इस कारण से हम सोचने के लिए मजबूर हैं। जिस दिन हम बाहर निकल जाएंगे इससे, तब हमारे माइंड का पूरा कंट्रोल हमारे हाथ में होगा, तब हमें ये थॉट परेशान नहीं करेंगे। अभी अपनी इस परिस्थिति को हमें स्वीकार करने की जरूरत है। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात कि दोस्तों हमारे दिमाग में चाहे कितना भी ये थॉट क्यों ना आए, हमें इसको हटाना नहीं है। पड़ा है, हाँ भाई कोई दिक्कत नहीं, इतने सारे थॉट ऑलरेडी पड़े हैं, तू भी रह जा, क्या दिक्कत है। इतने सारे लोग रह रहे हैं ना दिमाग में, इतने सारे विचार रह रहे हैं, उनसे कुछ हो रहा है क्या? कुछ भी तो नहीं हो रहा। तो इस एक के रह जाने से और क्या होगा? ठीक है, रख लीजिए इसको। अच्छा, इससे होगा क्या? अगर आप इसकी उपस्थिति को स्वीकार कर लेते हो ना दोस्तों, आप इसको हटाने की कोशिश नहीं करते, तो वही सेम अखबार वाला प्रिंसिपल लागू होता है। जैसे आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो, शाम तक आप सारा भूल जाते हो, शाम तक वो जो न्यूज़पेपर की इंफॉर्मेशन है वो सारी की सारी किसमें चली जाती है, आपके सबकॉन्शियस से अनकॉन्शियस माइंड के अंदर चली जाती है। और अनकॉन्शियस क्या होता है? हमारा डिलीट बटन होता है। अनकॉन्शियस क्या होता है? वो कटर होता है। क्या करता है वो? जो भी न्यूरल पैटर्न बने हुए हैं उन सबको कट कर देता है, तो उसके अंदर जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो लिबरेट होगी। मतलब जो अलग-अलग मोतियों को जोड़कर एक धागे से एक माला बनी थी, अब उस धागे को काट दिया गया, मोती सारे बिखर गए, तो माला खत्म, मतलब पैटर्न खत्म, तो इंफॉर्मेशन खत्म, तो थॉट खत्म। आपको अखबार याद रहता है क्या? और अखबार याद रखना पड़ता है या हम उसको भूलने की कोई कोशिश करते हैं क्या? कुछ भी तो नहीं करते, फिर भी वो क्या होता है, गायब हो जाता है ना। मैं नहीं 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 सर, मैं तो है ना रोजाना अखबार पढ़ने के बाद में क्या है कि अपने आप को पूरी तरह से तैयार करता हूं उसको भूलने के लिए। कोई तैयार नहीं करता, अपने आप अखबार क्या हो जाता है, भूल जाते हैं। कहाँ चला जाता है? सबकॉन्शियस से अनकॉन्शियस में चला जाता है। वही सेम चीज तो इसके साथ में है, बस आप इसको हटाने की कोशिश है उसको छोड़ दीजिए, आप इसको भूलने की कोशिश है उसको छोड़ दीजिए, ऑटोमेटिकली ये सारा का सारा जो मटेरियल है जो आपके सबकॉन्शियस में पड़ा है वो किसमें चला जाएगा? अनकॉन्शियस में चला जाएगा। सर यहां पे तो एक डर और सताता है, क्या सर कहीं ये थॉट आते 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 इतनी ज्यादा घबराहट तो नहीं हो जाएगी ना कि जिससे कुछ और हो जाए? कुछ भी नहीं होना भाई साहब, ये जो anxiety है हमारी बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म है, डिफेंस मैकेनिज्म है, और डिफेंस मैकेनिज्म वो शरीर को नुकसान करने के लिए नहीं, शरीर और ब्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए होता है। किसी भी प्रकार की और कोई गड़बड़ नहीं होने वाली। जैसे ही आपकी anxiety बढ़ती है, हमारे अंदर एडेप्टिव साइकिल चालू होता है। एडेप्टिव साइकिल में हमारी बॉडी वापस रिलैक्स होने लग जाती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो है वो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों हम लोगों ने ये जितना भी anxiety है, पैनिक है, ओवर थिंकिंग है, नेगेटिव थिंकिंग है, ये जितना भी प्रकार का थॉट है, ये जितना भी मिसकॉन्सेप्शन है हमारा लॉ ऑफ अट्रैक्शन को लेके, सबकॉन्शियस माइंड को लेके, रीप्रोग्रामिंग को लेके, इन सब के ऊपर हम लोगों ने स्टेप बाय स्टेप CBT का एक वर्कशॉप लॉन्च किया हुआ है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, जिसको आप अपने भीतर इंस्टॉल करके अपनी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से खत्म करने में बहुत अच्छे से मदद ले सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय।